हेलो दोस्तों, welcome to Smile and Learn Civil Engineering, आपका अपना चैनल जहां पे आपको DFCCIL की मिक्स क्वेश्चंस हम करेंगे, क्विजेस करेंगे और DFCCIL के फुल कोर्स हम कवर करेंगे। हमने आपको पहले भी बताया था और हमने चैनल पे भी अपडेट दी थी। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास के बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल ही ना भूलिए। क्वेश्चन नंबर वन के साथ शुरू करते हैं। The method adopted for surveying with compass. तो दोस्तों कॉम्पास में जो मेथड हम अडॉप्ट करते हैं वो आपका है ट्रेवर्सिंग, और चेन के लिए हम ट्रायंगुलेशन यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब ट्रेवर्सिंग, अब, अब एरिया जो है ये लार्ज होना ज़रूरी है, ये बड़ा होना ज़रूरी है आपका कॉम्पास में। फिर आपका जो है अनड्यूलेटिंग या फिर क्राउडेड एरिया के लिए भी ये सूटेबल है। ठीक है, और दोस्तों जो भी, जो यहाँ पे जो डिटेल्स, ज़्यादा डिटेल्स रहेगा तभी भी हम कॉम्पास को ही, कॉम्पास वाले मेथड को ही अडॉप्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू के और बढ़ते हैं, true meridian of different places. तो दोस्तों ट्रू मेरिडियन होते क्या है, जो आपका जोग्राफिकल, जो जोग्राफिकल नॉर्थ या साउथ पोल होते हैं उससे जो मेरिडियंस पास करते हैं उसे हम कहते हैं ट्रू मेरिडियन। तो दोस्तों ये जो है ना ये पैरेलल नहीं है, ठीक है, ये पैरेलल एक दूसरे के साथ नहीं है, लेकिन इसको पैरेलल एज्यूम किया जा सकते हैं। अब मैग्नेटिक मेरिडियन जो होते हैं ये आपका जो है ये मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ के बराबर से पास करते हैं, लेकिन मैग्नेटिक मेरिडियन जो है ना ये आप अगर आप कोई भी मैग्नेट्स को आ, कोई आ, लटका देंगे किसी के साथ तो मैग्नेट जो डायरेक्शन इंडिकेट करेंगे वही आपका होता है मैग्नेटिक मेरिडियन। अब देखिए ट्रू मेरिडियन क्या है, ये converge from equator to poles, parallel तो है नहीं लेकिन पैरेलल एज्यूम किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री के और बढ़ते हैं, the whole circle bearing of a line. दोस्तों होल सर्कल बियरिंग 290 डिग्री है तो रिड्यूस बियरिंग क्या हो जाएंगे। तो दोस्तों पहले हम देख लेते हैं कि जो क्वाड्रेंट्स है उसके हिसाब से ये आपका नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है और वेस्ट है। तो जो भी आपका जो रिड्यूस बियरिंग होता है ना वो नॉर्थ और साउथ से जो भी पास रहेगा, नॉर्थ अगर पास रहेगा मतलब नॉर्थ ईस्ट में नॉर्थ से लेते हैं, नॉर्थ वेस्ट में नॉर्थ से लेते हैं, साउथ में साउथ से लेते हैं, ईस्ट में और साउथ वेस्ट में भी साउथ से ही लेते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो है ना कि हम क्या करते हैं कि आपका जो यहाँ पे है तो ये डब्ल्यू सी बी जो होगा वो रिड्यूस्ड बियरिंग के बराबर हो जाएंगे। यहाँ पे आपका जो है डब्ल्यू सी बी वो 180 से अगर हम घटा देंगे तो वो आपका हो जाएंगे। यहाँ पे डब्ल्यू सी बी से 180 घटा देंगे तो आपका जो है साउथ वेस्ट क्वाड्रेंट में मिल जाएंगे। और यहाँ पे 360 से अगर हम डब्ल्यू सी बी को घटाएंगे तो ये आपका जो है ना फोर्थ क्वाड्रेंट में है, क्योंकि यहाँ पे तो 270 डिग्री है तो 360 माइनस आपका हो गया 290 डिग्री। अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका नॉर्थ 70 डिग्री वेस्ट है। दोस्तों पिछले क्वेश्चन में एक चीज़ मैं बता देती हूँ जो बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो जाते हैं, जो है ना दोस्तों ट्रू मेरिडियन क्या है, कांस्टेंट रहता है, एक ही स्टेशन में कांस्टेंट रहता है। अब देखिए दोस्तों ट्रू बियरिंग अगर आपका ये 180 से ज़्यादा हो जाएंगे तो जो एजीमथ जो है ना वो आपका क्या हो जाएंगे, एजीमथ किसे कहते हैं, एजीमथ आपका ट्रू बियरिंग जो है ये अगर 180 से ज़्यादा हो जाएंगे तो 360 से इसको घटा देना है। अगर ट्रू बियरिंग जो है ये आपका 180 से कम है, मतलब फर्स्ट, मतलब नॉर्थ, नॉर्थ और साउथ के बीच है ईस्ट में, तो यहाँ पे एजीमथ जो है ये आपका ट्रू बियरिंग से इक्वल हो जाते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा हो जाएंगे 180 से तो ये आपका 360 से आपको घटाना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 4 की ओर बढ़ते हैं, बैक बियरिंग। दोस्तों बैक बियरिंग क्या हो जाता है? बैक बियरिंग होता है fore bearing plus minus 180 degree. Plus sign दोस्तों हम तब यूज़ करेंगे, अगर प्लस साइन हम तब यूज़ करेंगे अगर आपका फोर बियरिंग जो है ये 180 से कम हो जाएगा, और अगर दोस्तों ये 180 से ज़्यादा हो जाते हैं तो यहाँ पे हम माइनस साइन को यूज़ करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 के और बढ़ते हैं, ग्रेजुएशन इन प्रिज्मेटिक कॉम्पास। तो दोस्तों प्रिज्मेटिक कॉम्पास और सर्वेयर्स कॉम्पास को थोड़ा सा हम आ, आ, थोड़ा सा डिटेल्स में हम देख लेंगे, ठीक है। प्रिज्मेटिक और आपका है सर्वेयर्स, ठीक है, या फिर डायल भी कहते हैं, ये आपका जो है ना माइनर्स डायल भी कहते हैं इसको। 0 से 360 डिग्री तक के बीच की जो एंगल वो मेजर करेंगे, और ये 0 से 90 डिग्री मतलब आपका जो रिड्यूस्ड बियरिंग है उसी को, और ये क्लॉकवाइज जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर कॉम्पास का डायल रहेंगे तो या ये इन्वर्टेड कंडीशन में यहाँ पे रीडिंग्स जो है वो इन्वर्टेड कंडीशन में साउथ में 0 डिग्री हो जाता है, फिर नॉर्थ, फिर यहाँ पे 90 डिग्री, फिर यहाँ पे आते हैं आपका 270 डिग्री, और यहाँ पे आपका सॉरी यहाँ पे 180 और यहाँ पे 270, फिर एक 360, ठीक है। यहाँ पे जो हो जाते हैं दोस्तों सर्वेइंग, सर्वेयर्स कंपास में भी आपका साउथ में ज़ीरो रहता है और नॉर्थ में भी ज़ीरो रहता है। और दोस्तों यहाँ पे 90 डिग्री दोनों इधर और ईस्ट और वेस्ट में, लेकिन वेस्ट को ईस्ट कहा जाता है और ईस्ट को वेस्ट कहा जाता है, और इसका जो ग्रेजुएशन है वो रहता है आपका अपराइट, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएंगे, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे आपका ऑप्शन है 1 एंड 3, इन्वर्टेड तो रहता है और 0 डिग्री साउथ में रहता है, क्लॉकवाइज रन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 के और बढ़ते हैं, which of the following compass graduated card is attach to the box and not to the ring. तो रिंग में अटैच रहता है आपका प्रिज्मेटिक कॉम्पास के लिए, लेकिन ग्रेजुएटेड कार्ड जो है बॉक्स में अटैच रहता है आपका सर्वेयर्स कॉम्पास के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की ओर। The magnetic bearing of a line A B south 45 degree east and declination is 5 degree west. तो यहाँ पे ट्रू बियरिंग क्या हो जाएंगे दोस्तों, ट्रू बियरिंग और मैग्नेटिक बियरिंग की हम थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। तो मैग्नेटिक बियरिंग प्लस डेक्लिनेशन अगर ये ईस्ट रहेगा तो, और अगर मैग्नेटिक बियरिंग माइनस डेक्लिनेशन अगर ये वेस्ट में रहेगा तो। तो दोस्तों यहाँ पे क्या गया है कि मैग्नेटिक बियरिंग दिया गया है, अब आपको निकालना है आपको ट्रू बियरिंग। तो देखिए दोस्तों ये वेस्ट में है तो इसको तो घटाना पड़ेगा, लेकिन ये क्या है ना कि ये वेस्ट है और यहाँ पे ईस्ट है तो दोनों ऐड हो जाएंगे, तो फिर आपका करेक्ट आंसर आ जाएंगे 50 डिग्री ईस्ट, ठीक है। क्यों ऐड हो रहा है, क्योंकि दोनों अलग से है, साउथ 45 डिग्री ईस्ट, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की ओर, डायोर्नियल वेरिएशन। तो देखिए दोस्तों मैग्नेटिक डेक्लिनेशन क्या होता है कि ये वेरी करता है और बहुत सारी चीज़ों के लिए वेरी करते हैं। जैसे कि आपका सेक्युलर वेरिएशन हो जाता है, एनुअल मतलब आपका साल ख़त्म होने पर भी ये डायोर्नियल डे और नाइट के डिफरेंस के लिए भी ये आपका मैग्नेटिक डेक्लिनेशन वेरी करते हैं। और ये रेगुलर वेरिएशन जैसे कि आपका कोई सोलर स्टॉर्म हो गया या फिर अर्थक्वेक हो गया तो भी आपका जो है डायोर्नियल वेरिएशन हो जाएंगे। तो डायोर्नियल वेरिएशन जो है दोस्तों इक्वेटर में ज़्यादा इफेक्ट नहीं फै-, फैलते हैं, लेकिन पोल्स में इसका इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा है। क्वेश्चन नंबर 9 की ओर बढ़ते हैं। मैग्नेटिक पोल्स में डिप कितना होता है दोस्तों? डिप हो जाता है 90 डिग्री और आपका इक्वेटर में जो है ये आपका हो जाता है 0 डिग्री, ये आपको याद रखना है। अब दोस्तों डिप क्या होता है कि अगर आप यहाँ पे एक, अ, मैग्नेटिक निडल को अगर आप लटकाते हैं तो ये हॉरिजॉन्टल से जो भी एंगल बनाएंगे उसी को हम कहते हैं डिप, ठीक है। डेक्लिनेशन दोस्तों वर्टिकल एंगल हो जाता है, लेकिन, अ, डेक्लिनेशन हॉरिजॉन्टल एंगल होता है, लेकिन यहाँ पे वर्टिकल एंगल बन जाता है आपका डिप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की और lines passing through points at which magnetic declination is equal. अगर इक्वल रहेगा तो ये आईसो वाला वर्ड यूज होगा, क्योंकि आईसो का मतलब ही है इक्वल। अगर मैग्नेटिक डिक्लिनेशन जो भी लाइंस आपका जीरो से पास करते हैं, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन जो है ये अगर जीरो हो जाता है किसी भी लाइंस के ऊपर और वो उससे कोई लाइन पास करेंगे तो वो हो जाता है आपका एगोनिक लाइंस। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की और होल सर्कल बियरिंग दोनों लाइंस के लिए दिया हुआ है, लेकिन आपको निकालना है इंक्लूडेड एंगल। दोस्तों पहले फिगर को ड्रॉ करते हैं। अगर ये आपका ए हो जाता है तो यहाँ पे क्या कितना दिया गया है 115 डिग्री, तो यहाँ पे 115 डिग्री और ए सी मतलब ये ए बी हो गया और ये ए सी हो गया, ये आपका 41 डिग्री। तो दोस्तों यहाँ पे डिफरेंस इंक्लूडेड एंगल क्या हो जाएंगे, दोनों का डिफरेंस सिंपल डिफरेंस निकाल लीजिए, 115 से, अ, यहाँ पे 41 इसको सब्सट्रैक्ट कर दीजिए तो आपका करेक्ट आंसर आ जाएंगे 74 डिग्री, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 की ओर बढ़ते हैं। Line joining points having same elevation above the datum surface. तो दोस्तों इसे कहते हैं हम कॉन्टूर लाइन, जो भी जिसका भी आपका एलिवेशन सेम रहेगा उस पॉइंट्स को अगर हम एक सिंगल लाइन से ज्वाइन करते हैं वो हो जाता है आपका कॉन्टूर लाइन। क्वेश्चन नंबर 13 की ओर बढ़ते हैं। कॉन्टूर लाइंस एक दूसरे को क्रॉस कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ ओवर हैंगिंग क्लिप पे ही एक दूसरे को कॉन्टूर लाइंस क्रॉस करेंगे, कोई और में नहीं क्रॉस कर सकते। वर्टिकल क्लिप में एक दूसरे के साथ मिल जाता है लेकिन कभी भी क्रॉस नहीं करते हैं, लेकिन ओवर हैंगिंग क्लिप के लिए दोस्तों आपका क्रॉस हो जाता है। बहुत डिटेल्स में गहरे हमने डिस्कस की थी पिछले वीडियोस में, उसका भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन पे दे देंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 के और बढ़ते हैं। कॉन्टूर लाइंस क्रॉस रीज या फिर वैली लाइंस। तो दोस्तों रीज और वैली लाइंस को ये 90 डिग्री में क्रॉस करते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 15 के और बढ़ेंगे। The operation of turning the table so that all the lines on the paper are parallel to the corresponding lines on the ground, इसे कहते हैं हम ओरिएंटेशन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की और closed contours of decreasing value towards the centre. तो अगर आपका जो वैल्यू है उसका वैल्यू, उसका जो उसका जो कॉन्टूर का वैल्यू है वो अगर सेंटर की ओर घटेगा तो उसे हम कहते हैं डिप्रेशन, अगर बढ़ेगा तो वो हो जाएगा हिल, ठीक है, बढ़ेगा, हाइट बढ़ेगा तो हिल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17, प्लेन टेबल की साइज़ आपसे पूछा गया है, तो प्लेन टेबल का साइज़ क्या हो जाता है, 600 बाई 750 एम एम, ड्राइंग बोर्ड की तरह दिखते हैं, आपको तो पता ही होंगे। और ये जो प्लेन टेबल है इसमें हम साइमल्टेनियस प्लॉटिंग और साइमल्टेनियस जो हम करते हैं, मतलब फील्ड में ही काम करते हैं, फील्ड में ही ड्राइंग कंप्लीट हो जाता है, लेकिन एक्यूरेसी बहुत ही कम है इसका। क्वेश्चन नंबर 18 की ओर बढ़ेंगे। डायरेक्ट मेथड ऑफ कॉन्टूरिंग में, अ, जो प्रोसेस, मतलब यहाँ पे जो, अ, पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करने की जो प्रोसेस होता है, जो कॉन्टूर में रहता है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं वर्टिकल कंट्रोल। ऑप्शन डी हो जाएंगे आपका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं। Dash is defined as a curve surface which at each point is perpendicular to direction of gravity. दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिगर को हम ड्रॉ करेंगे। अगर ये आपका हो गया अर्थ सरफेस, ठीक है, और यहाँ पे जो है ये, अ, ये आपका हो गया अर्थ सरफेस, तो ये नीचे वाला जो है डेटम वाला, तो यहाँ पे सेंटर से जो लाइन जाएंगे तो ये हो गया आपका लेवल सरफेस, ठीक है, ये लेवल सरफेस, और लेवल सरफेस को टेंजेंट बना के जो लाइन जाता है उसे हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन। और यहाँ पे दोस्तों ये आपका वर्टिकल लाइन हो गया जो कि आपका प्लम लाइन भी कहा जाता है, क्योंकि डायरेक्शन ऑफ ग्रेविटी से ये मिलता जुलता है। यहाँ पे बन गया आपका मीन सी लेवल जो कि मुंबई में, अ, प्रेजेंट है, ठीक है। तो इसको हम क्या कहेंगे, अगर ये आपका जो है perpendicular to direction of gravity हमने बता दिया, ये आपका हो जाएंगे perpendicular to direction of gravity हो जाएंगे आपका लेवल सरफेस, ठीक है, लेकिन ये ज़्यादातर कर्व्ड सरफेस होते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 की ओर बढ़ेंगे। Which what is the line passes through the optical centres of objective and eyepiece. तो लाइन जो भी आपका optical centres of objective and eyepiece से पास होता है आपका वो हो जाता है टेलीस्कोप, ठीक है। लेवलिंग की बात कर रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट्स जो भी है आपका डम्पी लेवल या फिर ऑटो लेवल, टेलीस्कोप के बीच से जो जाता है ऑप्टिकल सेंटर से उसे हम कहते हैं axis of telescope. Question number 21 की बात करेंगे, which of the following methods of contouring most suitable for hilly terrain. तो ज़्यादातर जो पहाड़ी एरिया होते हैं उसमें आपका जो कॉन्टूर मेथड हम अडॉप्ट कर लेते हैं वो आपका हो जाता है मेथड ऑफ क्रॉस सेक्शन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 के और बबल ऑफ लेवल ट्यूब जो है ये अगर सेंट्रल रहेंगे तो इसका मतलब क्या हो जाता है कि लाइन ऑफ साइट जो है ये आपका हॉरिजॉन्टल है, बिल्कुल हॉरिजॉन्टल से पैरेलल है। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 की बात करते हैं, sensitiveness of a level tube किससे डेजिग्नेट किया जाता है, आपका रेडियस ऑफ लेवल ट्यूब से सेंसिटिवनेस को डेजिग्नेट किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करेंगे, real image of an object formed by the objective. तो रियल इमेज दोस्तों कहाँ पे लाई करेंगे, रियल इमेज जो है ये आपका प्लेन ऑफ क्रॉस ईयर्स में लाई करते हैं, जो क्रॉस ईयर्स रहते हैं जो हम देखते हैं, जो टेलीस्कोप में आँख रखते हैं तो ऐसा कुछ दिखने को हमें मिलता है, ठीक है। तो ये आपका जो है तो रियल इमेज यहीं पे फॉर्म करते हैं, ठीक है, प्लेन ऑफ क्रॉस ईयर्स में। चलिए लास्ट क्वेश्चन और इस सेशन की, अ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि यहाँ पे कंबाइंड कर्वेचर, दोस्तों आपको combined curvature refraction correction, curvature correction इससे मिलता है आपका कंबाइंड करेक्शन, ठीक है। तो कंबाइंड करेक्शन का दोस्तों आपका फॉर्मूला जो है वो आपका 0.0673 डी स्क्वायर हो जाता है और ये भी नेगेटिव होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव की बात नहीं हो रही है और यहाँ पे मीटर दिया हुआ है, लेकिन आपको हमेशा हमेशा आपको किलोमीटर में ही कन्वर्ट कर लेना है। तो यहाँ पे पुट कर दीजिए zero point zero six seven three into three point four whole square, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर आ जाएंगे zero point seven seven eight metre, option B हो जाएंगे आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। तो दोस्तों सेशन हमने ख़त्म कर ली है, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन थी, तो आप ऐसे ज्वाइन करते रहिए, जुड़ते रहिए हमारे, अ, चैनल पे, हमारे फेसबुक ग्रुप, फेसबुक पेज, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है और टेलीग्राम पे ज़रूर जुड़ जाइए क्योंकि ये सब का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में बहुत ही जल्दी मिलने वाले हैं, ठीक है। Thank you for watching this video.